नमस्कार, मैं वरुण, स्वागत है आपका Money9 में। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा prime time show money time, जहां आपको दिन भर की वो सभी बड़ी खबरें मिलती हैं जो जुड़ी हैं आपकी जेब और जिंदगी से। चलिए शुरू करते हैं खबरों का ये सिलसिला और आज की पहली खबर है आपके खाने के बिल से जुड़ी हुई। दिल्ली हाईकोर्ट ने होटल व रेस्टोरेंट में खाने के बिल पर सर्विस चार्ज लगाए जाने के मामले में केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण यानी सीसीपीए के हलफनामे पर जवाब दाखिल करने के लिए national restaurant association of India और federation of hotels and restaurant association of India को दो सप्ताह का समय दिया है। एसोसिएशंस का कहना है कि सीसीपीए का प्रतिबंध मनमाना और अस्थिर है और इसे रद्द किया जाना चाहिए क्योंकि ये तथ्यों और परिस्थितियों पर गौर किए बिना लगाया गया है। हॉस्पिटलिटी सेक्टर में सर्विस चार्ज की वसूली 80 सालों से अधिक समय से चली आ रही है। इस बार त्यौहार मनाना होगा मुश्किल क्योंकि बढ़ सकते हैं दूध के दाम। इस बार बेमौसम बारिश से किसानों को काफी नुकसान होने की आशंका जताई जा रही है। इस बीच देश में पशु चारे के भाव में बेतहाशा बढ़ोतरी हो गई है। हरे चारे और भूसे की भारी कमी की वजह से चारे के दाम 9 साल के उच्च स्तर पर पहुंच गए हैं। पिछले चार महीने में भूसा 20 फीसदी महंगा हो गया है। सबसे ज्यादा परेशान राजस्थान, मध्य प्रदेश, यूपी और गुजरात के किसान हैं। इन राज्यों में बेमौसम भारी बारिश की वजह से बाजरा और अन्य खरीफ की फसलें बर्बाद हो गईं। भूसा 2000 रुपए प्रति क्विंटल और सरसों खल 3000 रुपए प्रति क्विंटल पर बिक रही है। चलिए अब चलते हैं तीसरी खबर की ओर जो जुड़ी है आपके EPF पर मिलने वाले इंटरेस्ट से यानी ब्याज से। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी EPF अकाउंट में ब्याज की रकम न दिखने से करोड़ों मेंबर्स परेशान हैं। मेंबर्स की इस परेशानी को देखते हुए वित्त मंत्रालय ने कहा है कि वित्त वर्ष 2021-22 के लिए ब्याज दर जमा करने में देरी की वजह यह है कि पिछले साल लागू किए गए टैक्स बदलाव के कारण सॉफ्टवेयर अपग्रेड किया गया है, जिससे खातों में भेजी गई रकम, ब्याज दर की रकम EPF सदस्यों को नहीं दिख रही है। वित्त मंत्रालय ने कहा कि किसी भी सदस्य को नुकसान नहीं होगा, सभी सदस्यों के खाते में ब्याज की रकम जमा की जा रही है। सरकार ने जून में 2021-22 के लिए EPF खातों में जमा राशि पर 8.1 फीसदी ब्याज दर को मंजूरी दी है। आज की चौथी खबर उनके लिए जो कर रहे हैं नया टू व्हीलर खरीदने की तैयारी। श्रीराम सिटी यूनियन फाइनेंस ने फेस्टिव सीजन के लिए टू व्हीलर पर आकर्षक रेट ऑफ इंटरेस्ट की घोषणा की है। ग्राहकों को 5.5 फीसदी की दर पर टू व्हीलर लोन की पेशकश की जा रही है। इतना ही नहीं, समय पर ईएमआई का भुगतान करने वाले ग्राहकों को एक ईएमआई रिफंड पाने का भी मौका मिलेगा। इस स्कीम में instant approval, zero processing fees, no documentation charge और जीरो एडवांस ईएमआई जैसी सुविधाएं मिलेंगी। कंपनी की ओर से यह फेस्टिव ऑफर 30 नवंबर तक उपलब्ध कराया जा रहा है।
अब वो खबरें हैं जो बचत करने वालों के लिए हैं, क्योंकि इस बैंक ने बढ़ा दिए हैं एफडी पर इंटरेस्ट रेट। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने दो करोड़ रुपए तक की एफडी पर ब्याज दर 35 बेसिस पॉइंट बढ़ाने की घोषणा की है। बैंक ने कहा कि नई दरें 10 अक्टूबर से प्रभावी होंगी। तीन सौ पैंसठ दिन से लेकर 500 दिन वाली एफडी पर अब छह दशमलव दो पांच फीसदी ब्याज बैंक देगा। पाँच सौ एक दिन से लेकर सात सौ उनचास दिन वाली एफडी पर छह दशमलव सात पांच फीसदी और साढ़े सात सौ दिन वाली एफडी पर सात दशमलव दो पांच फीसदी ब्याज मिलेगा। सीनियर सिटीजन को आधा फीसदी अधिक ब्याज का लाभ मिलेगा। अब बात एक बेहतर मौके की, क्योंकि आईसीआईसीआई बैंक की स्पेशल फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीम का केवल एक दिन ही बचा हुआ है। आईसीआईसीआई बैंक की स्पेशल एफडी स्कीम सात अक्टूबर को खत्म होने जा रही है। इस स्कीम के तहत बैंक पांच साल से अधिक समय वाली एफडी पर दस बेसिस पॉइंट का अतिरिक्त ब्याज ऑफर कर रहा है। ये इंटरेस्ट रेट नई एफडी और रिन्यूअल एफडी दोनों ही पर लागू होगा। बैंक अपनी golden years FD interest rate scheme के तहत सीनियर सिटीजन्स को अतिरिक्त ब्याज का लाभ भी दे रहा है। अब आपकी ईएमआई बढ़ने वाली है, क्योंकि केनरा बैंक ने अपना लेंडिंग रेट बढ़ा दिया है। सरकारी बैंक केनरा बैंक ने अपना रेपो लिंक्ड लेंडिंग रेट और marginal cost of funds based lending rate को बढ़ाने की घोषणा की है। नई ब्याज दरें सात अक्टूबर से प्रभावी होंगी। केनरा बैंक की एक साल की एमसीएलआर अब सात दशमलव नौ शून्य फीसदी हो गई है। ये वो दर है जिस पर अधिकांश लोन की ब्याज दर निर्भर करती है। आरबीआई के रेपो रेट बढ़ाने के बाद से बैंकों ने एक बार फिर लोन महंगा करना शुरू कर दिया है। अभी आगे और बैंक भी इस तरह की घोषणा करेंगे। अगर आप 500 रुपए के साथ कंपनियों के शेयरों में निवेश करना चाहते हैं तो ये जो अगली खबर है ये आपके लिए ही है। एक्सिस म्यूचुअल फंड ने एक नया open ended fund of fund scheme launch करने की घोषणा की है और इसका नाम है Axis Nasdaq hundred fund of fund. नया फंड सात अक्टूबर को सब्सक्रिप्शन के लिए खुलेगा और इक्कीस अक्टूबर को बंद होगा। इस फंड में न्यूनतम पांच सौ रुपए के साथ निवेश शुरू किया जा सकता है। यह फंड नैस्डैक हंड्रेड पर केंद्रित ईटीएफ की यूनिट में निवेश करेगा। इस स्कीम का फंड मैनेजर हितेश दास को बनाया गया है और नैस्डैक हंड्रेड इंडेक्स में नैस्डैक स्टॉक मार्केट में लिस्टेड हंड्रेड सबसे बड़ी नॉन फाइनेंशियल कंपनियों को शामिल किया गया है। चलिए अब आपको बताते हैं आज की बड़ी खबर। Airtel ने 5G को लेकर बड़ी घोषणा कर दी है। भारती Airtel ने आठ शहरों में 5G प्लस को शुरू करने की घोषणा की है। कंपनी का कहना है कि जिन ग्राहकों के पास 5G फोन है वो ultra fast 5G plus service का लुत्फ उठा सकते हैं। इसमें ग्राहकों को 4G की तुलना में 30 गुना ज्यादा तेज स्पीड का अनुभव होगा। इन आठ शहरों में मौजूद 4G ग्राहकों को उनके 4G सिम पर ही 5G की स्पीड मिलेगी। कंपनी ने कहा कि दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, बेंगलुरु, हैदराबाद, सिलीगुड़ी, नागपुर और वाराणसी में उसके ग्राहक अपने मौजूदा 4G सिम प्लान पर ही 5G सेवा का भी लाभ उठा सकते हैं।
अगली खबर ऐसे हवाई यात्रियों के लिए है जिनके पास पेट्स हैं, क्योंकि अब उनके साथ यात्रा करना संभव हो पाएगा। दो महीने पहले शुरू हुई आकाशा एयर नवंबर से यात्रियों को हवाई सफर के दौरान अपने साथ पालतू कुत्तों और बिल्लियों को ले जाने की इजाजत देगी। इसके साथ ही कंपनी नवंबर से कार्गो सेवाओं की भी शुरुआत करेगी। इतना ही नहीं, कंपनी आगे आने वाले सप्ताह में परिचालन में नए मार्गों को जोड़ेगी। आकाशा एयर की 2023 की दूसरी छमाही में अंतर्राष्ट्रीय सेवाएं शुरू करने की भी योजना है। कंपनी के बेड़े में 20 विमान होने के बाद इन सेवाओं की शुरुआत की जाएगी। प्रत्येक पालतू जानवर को पिंजरे में रहना होगा। पिंजरे सहित वजन सीमा केबिन में 7 किलोग्राम और चेक इन में 32 किलोग्राम होगा। अब हम आ गए हैं आज की आखिरी खबर पर, जो है हीरो मोटोकॉर्प के नए लॉन्च से जुड़ी हुई। भारत की सबसे बड़ी टू व्हीलर बनाने वाली कंपनी हीरो मोटोकॉर्प ने आखिरकार लंबे इंतजार के बाद अपना पहला इलेक्ट्रिक व्हीकल लॉन्च करने की घोषणा की है। कंपनी शुक्रवार को अपने नए इलेक्ट्रिक ब्रांड विदा के तहत दो इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च करेगी। कंपनी का दावा है कि उसके इलेक्ट्रिक स्कूटर सुरक्षा और मजबूती के मामले में एक नया कीर्तिमान बनाएंगे, क्योंकि इन्हें तमाम परीक्षणों और गहन अनुसंधान के बाद ही बाजार में उतारा जा रहा है। तो ये थी आज की तमाम बड़ी खबरें, ज़रूरी खबरें, महत्वपूर्ण खबरें, वो खबरें जो डालती हैं आपकी जेब और ज़िंदगी पर असर। ऐसी तमाम खबरों के लिए तुरंत डाउनलोड कर लें Money9 के ऐप को, ताकि ये जो खबरें हैं जेब और ज़िंदगी पर असर डालने वाली, ये आप तक वक्त पर पहुंचती रहें। कल फिर होगी मुलाकात एक नए एपिसोड के साथ। आप बने रहें Money9 के साथ और चलते चलते देखिए हमारा ये खास इन्फोग्राफिक।